Hey viewers, welcome to my channel. Please please subscribe my channel and hit the bell icon for all notification. आज हम नूडल्स बनाएंगे बिल्कुल Desi Style में, जैसा कि रोड साइड पे मिलते हैं या फूड कॉर्नर होते हैं उस पे मिलते हैं, उस स्टाइल में बनाएंगे हम। इसके लिए हमें एक पैन लेना है। पैन में हम पानी लेंगे और उसमें नमक और थोड़ा ऑयल लेके boil करेंगे। जब पानी में boil आने लगेगा तो उसमें हम नूडल्स डाल देंगे। नूडल्स डाल के उसे boil होने तक वेट करेंगे। नूडल्स हमें इतना cook करना है कि वो 70-80% cook हो जाए। इसे हम चेक कर लेंगे with the help of spoon कि ये कितना cook हुआ है। कट करके देखेंगे तो हमें उसमें पता चल जाएगा। फिर उसके बाद में हम इसे ड्रेन कर देंगे strainer में। इसका सब जितना हॉट water है वो सब निकाल देंगे हम इसे, और अगर थोड़ा ठंडे पानी से, टैप water से इसे धो देंगे ताकि इसकी फर्दर कुकिंग ना हो। उसके बाद में हम वेजीज कट कर लेंगे जो भी हमें चाहिए, जो अवेलेबल है आप वो यूज़ कर सकते हैं। या मैंने Spring onion ली है। इसके बाद हम लहसुन को हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे और इसके अलावा जो भी वेजीज़ आप ले रहे हैं उन सबको कट कर लीजिए। मैंने यहाँ पे सबको स्लाइस फॉर्म में कट करा है, लाइक जूलाइन फॉर्म जो होती है नूडल्स की शेप में मिक्स हो जाए उस तरीके से कट करा है। मैंने Green chillies को स्लाइस में कट कर लिया है, Capsicum जो है उसे जुलाइन बना लिया है, जुलाइन शेप में कट करा है, और Carrot को भी। और इसके अलावा मैंने Green peas और Corn भी लिया है। आ, मेरे पास फ्रोज़न है तो उसको मैंने ऐसे यूज़ कर लिया है वॉश करके। अगर आपके पास फ्रेश है तो उसे थोड़ा cook ज़्यादा करना पड़ेगा, फ्रोज़न वाले को हमें कम cook करना पड़ता है। यहाँ मैंने oil ले लिया है, oil में मैंने garlic डाल दिया है, इसे मैं sauté करूँगी थोड़ा। फिर इसके बाद में मैं इसमें green chilli add कर दूँगी। Green chilli and onion add करके फिर मैं इसे थोड़ा sauté करूँगी। Green chilli add करके और onion ऐड करके 2 मिनट के लिए हम sauté करेंगे और फिर उसके बाद में हम Green peas और Corn ऐड कर देंगे। उसको थोड़ा सा मिक्स कर दे के फिर उसमें हम अपनी जो Capsicum है वो ऐड कर देंगे और Carrot ऐड कर देंगे। ये ऐड करने के बाद में इसमें हम चिली फ्लेक्स और नमक ऐड करके इसे मिक्स करेंगे अच्छे से। अच्छे से मिक्स देकर फिर इसे कवर करके 2 से 3 मिनट के लिए cook करेंगे। हम हमें अपनी वेजीज़ को इतना ही cook करना है कि उसमें क्रंचीनेस रहे, वो पूरी गले नहीं। उसके बाद में इसे अच्छे से मिक्स देंगे हम और उसमें तो मैं Vinegar ऐड कर दूँगी। Vinegar ऐड करने के बाद में उसे फिर से मिक्स दे के Tomato ketchup ऐड कर दूँगी।
फिर मैं इसमें
boiled noodles ऐड कर दूँगी और नूडल्स ऐड करने के बाद में इसे खूब अच्छे से मिक्स करना है कि सारी वेजीज़ इसमें मिक्स हो जाए। मिक्स करने के बाद में मैं इसमें Spring onion ऐड कर दूँगी, उसे भी फिर मिक्स करेंगे और फिर मैं Soya sauce ऐड कर दूँगी।
इस।
Soya sauce ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स देंगे। मिक्स देकर फिर इसमें मैं cheese ऐड कर दूँगी।
चीज़ ऐड करने के बाद में मैं इसको गैस ऑफ़ करके छोड़ दूँगी दो से तीन मिनट के लिए। अब ये रेडी है सर्व करने के लिए, इसे सर्व करें।
अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.